आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, हमें इस क्वेश्चन में बोला है कि कोफिशिएंट फाइंड आउट करो एक्स स्क्वायर का इस polynomial में, ठीक है। तो इस polynomial में हमें एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट फाइंड आउट करना है। तो देखो सबसे पहले इसको टोटल को मल्टीप्लाई करो, तो ये हो जाएगा two x cube three x square, five x से इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या बन जाएगा, ये देखो five x into one that is five x, ठीक है, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, और फाइव एक्स इंटू दिस क्या बन जाएगा, five x square upon two बन जाएगा, ठीक है। अब टू एक्स स्क्वायर को इससे मल्टीप्लाई करो तो ये टू एक्स क्यूब बन जाएगा, और इससे जब इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो ये सेवन टू जा फोर्टीन, तो ये फोर्टीन एक्स स्क्वायर बन गया, और ये माइनस थर्टीन लिखा हुआ है, ओके। अब देखो जो एक्स क्यूब वाला टर्म है उसको एक साथ रखो, तो ये हो जाएगा टू एक्स क्यूब और ये two x cube that is four times x cube बन गया। अब एक्स स्क्वायर वाला टर्म एक साथ रखो, तो एक्स स्क्वायर मैं यहाँ पे सबसे पहले लिखता हूँ, ठीक है, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर वाला टर्म मेरा फोर्टीन वाला है, तो फोर्टीन एक्स स्क्वायर, फिर क्या है माइनस थ्री एक्स स्क्वायर वाला टर्म है, और एक टर्म ये है five by two x square वाला टर्म, एक्स स्क्वायर वाला टर्म खत्म हो गया। अब एक्स वाला टर्म रखो तो वो एक ही है, सिर्फ फाइव एक्स, ठीक है, और फिर बचा हमारा माइनस थर्टीन। हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन पूछा है कोफिशिएंट एक्स स्क्वायर का क्या होगा, यानी कि एक्स स्क्वायर के साथ हमारा जो मल्टीप्लाई होगा वही हमारा कोफिशिएंट हो जाएगा, ओके। तो यहाँ पे देखो four x cube x square वाला टर्म सबसे पहले इन तीनों से एक्स स्क्वायर को कॉमन ले लो, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, अंदर में क्या बचा फोर्टीन माइनस थ्री और इसमें फाइव बाई टू बचा। देखो एक्स स्क्वायर इससे कॉमन लिया, इससे भी, इससे भी कॉमन लिया, यही बचेगा, और बाहर बच गया फाइव एक्स माइनस थर्टीन, ठीक है। तो बोला था एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या होगा, तो एक्स स्क्वायर के साथ जो मल्टीप्लाई होगा तो वो मल्टीप्लाई ये हो रहा है, तो यही हमारा कोफिशिएंट हो जाएगा, ठीक है। तो कोफिशिएंट हमारा क्या आ रहा, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर हमारा आ रहा फोर्टीन माइनस थ्री कितना हो जाएगा, फोर्टीन माइनस थ्री इलेवन होता है, ठीक है, eleven minus five by two हो जाएगा, ओके। तो इसको देखो नीचे एलसीएम हमने टू लिया तो ये क्या बन गया ट्वेंटी टू माइनस फाइव, देखो ये कितना हो जाएगा सेवनटीन, ठीक है। तो सेवनटीन बाई टू हमारा कोफिशिएंट आंसर आ रहा है, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको समझ आया। Thank you for watching.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।